Hello friends, once again welcome to my YouTube channel knowledge adda. दोस्तों, आज मैं आप लोगों को photochemistry के बारे में बताऊंगी, क्योंकि आ, मैंने कुछ समय पहले आप लोगों से पूछा था कि मैं कौन से टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज आप लोगों ने photochemistry यूनिट के लिए डाला है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं photochemistry. तो फ्रेंड्स, मैं ये जो यूनिट है उससे मैं आप लोगों को सात या आठ ऐसे क्वेश्चन बताऊंगी जो एग्जाम में आने लायक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मतलब जो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है मैं आप लोगों को वही बताऊंगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं इसका डेफिनेशन। photochemistry आखिर होता क्या है? तो बेसिकली हम जो photochemistry है वो लाइट के लिए पढ़ते हैं, ठीक है। जो प्रकाश होता है, प्रकाश से रिलेटेड जो भी अभिक्रियाएं, जो भी चीज हो रही है उसके लिए हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है वो photochemistry कहलाता है। तो इसमें डेफिनेशन क्या है? photochemistry विज्ञान की वह शाखा है, मतलब photochemistry जो है वो साइंस की वह ब्रांच है जिसमें अभिक्रियाओं पर रेडिएशंस के प्रभाव का अध्ययन है। मतलब जैसे कोई भी केमिकल रिएक्शन हो रहा है, ठीक है, अभिक्रिया, कोई भी रासायनिक अभिक्रिया हो रहा है, ठीक है, तो उस पर जो विकिरण है, प्रकाश का जो विकिरण है, मतलब रेडिएशन है, उनका उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, कोई भी रासायनिक अभिक्रिया पर प्रकाश का क्या प्रभाव पड़ेगा, उसके रेडिएशंस का क्या प्रभाव पड़ेगा, तो ये सारी चीजों के बारे में हम लोग जो स्टडी करते हैं वही photochemistry कहलाता है, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ प्रकाश से तात्पर्य, मतलब जब मैं यहाँ प्रकाश की बात कर रही हूँ तो यहाँ जो लाइट है उससे उसका संबंध किससे है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम से, मतलब इंफ्रारेड, यूवी, विजिबल रीजन। मतलब मैंने आप लोगों को कुछ समय पहले यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी, मतलब UV region, infrared region, visible region, ये सारा चीज जो बताया था, जो जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम है, ठीक है। तो ये सारा चीज जो है वो लाइट है, रेडिएशन है, इससे रेडिएशन निकलता है ना, इंफ्रारेड से रेडिएशन। तो ये जो सारा चीज है वो लाइट के अंतर्गत आता है। तो जैसे कोई भी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, ठीक है, तो इन रेडिएशंस का उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, इस चीज को हम स्टडी करते हैं photochemistry में, ठीक है। इन रेडिएशन इन रेडिएशन के अवशोषण से कोई भी रासायनिक अभिक्रिया में परिवर्तन होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। अगर कोई भी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, ठीक है, अगर उस पर रेडिएशन पड़ गया, प्रकाश की विकिरण जो कहते हैं वो अगर उस पर इफेक्ट कर गया, या फिर जो अभिक्रिया है उस रेडिएशन को अवशोषित कर लिया, तो उसमें परिवर्तन होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। मतलब उस पूरे रासायनिक अभिक्रिया में चेंजेस होना स्टार्ट हो जाती है रेडिएशंस के कारण। तो इसी चीज की स्टडी जो हम करते हैं उसे photochemistry कहा जाता है, ठीक है। आप लोगों को समझ आया फ्रेंड्स photochemistry आखिर होता क्या है? तो लॉ ऑफ photochemistry, मतलब ये जो photochemistry है उसके नियम है, ठीक है। तो प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं प्रकाश रेडिएशन से होती है, फोटोन अभिकारकों को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं ताकि वे क्रिया कर सके। इसमें यह कहा जा रहा है कि ये जो प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं हैं वो रेडिएशन के वो रेडिएशन से होती है। मैंने आप लोगों को बताया था कि जब कोई भी रासायनिक अभिक्रिया, कोई भी केमिकल रिएक्शन है, जब उस पर रेडिएशन पड़ता है, ठीक है, तो ये जो फोटोन है, फोटोन क्या है?
फोटोन क्या है? मतलब जो प्रकाश के छोटे छोटे कण होते हैं, ठीक है, फोटोन अभिकारकों को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। मतलब जो भी अभिकारक होते हैं, ठीक है, रासायनिक अभिक्रिया जो हो रही है उसमें जो अभिकारक होते हैं उसको ये जो फोटोन है, मतलब जो लाइट से मिल रही है, वो जो है उसको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं ताकि वे जो है वो क्रिया कर सके। तो ये है प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया। तो इसमें जो है वो दो नियम है, grothus ड्रेपर नियम और आइंस्टीन का प्रकाश रासायनिक तुल्यता का नियम। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं एक एक करके आपको इसके बारे में डिटेल बताऊंगी कि आखिर ये होता क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड्स grothus ड्रेपर लॉ, मतलब grothus ड्रेपर नियम। ठीक है, तो यह नियम सन 1817 में ग्रोथस ने, फिर सन 1841 में ड्रेपर ने प्रतिपादित किया था। मतलब अलग अलग सालों में grothus और ड्रेपर ने मिल करके इस लॉ को प्रस्तुत किया था। ठीक है, केवल वही रेडिएशन, इसको ध्यान से समझिएगा, इसका डेफिनेशन बता रही हूँ मैं। ठीक है, केवल वही रेडिएशन ही रासायनिक परिवर्तन लाने में प्रभावशाली होती है जो क्रिया करने वाले सिस्टम के द्वारा अवशोषित हो जाती है। इसमें क्या कहा जा रहा है, मैंने आपको photochemistry में क्या बताया था कि जब कोई रासायनिक अभिक्रिया होते रहती है, अगर उस पर रेडिएशन का प्रभाव पड़ गया तो उसमें चेंजेस आना स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, केवल वही रेडिएशन, मतलब केवल वही प्रकाश ही रासायनिक परिवर्तन में परिवर्तन लाने में प्रभावशाली होती है। मतलब हर रेडिएशन जो है वो रासायनिक अभिक्रिया को चेंज नहीं कर सकता है, केवल कुछ कुछ रेडिएशन ही होता है जो कि रासायनिक अभिक्रिया को चेंज करते हैं। ठीक है, जो क्रिया करने वाले तंत्र या सिस्टम के द्वारा अवशोषित होती है। अगर जो भी वहां पे रिएक्शन हो रहा है, जो भी वहां पे क्रिया हो रही है, अगर वो सिस्टम के द्वारा वो रेडिएशन अवशोषित हो गया, एब्जॉर्ब हो गया, तभी जो है वो परिवर्तन करने में प्रभावशाली रहेगी वो रेडिएशन। तो इस नियम को grothus ड्रेपर ने दिए प्रस्तुत किया था। ठीक है फ्रेंड्स, मतलब एक बार फिर से बता देती हूँ, केवल वही रेडिएशन ही रासायनिक परिवर्तन में प्रभावशाली होती है जो क्रिया करने वाले सिस्टम के द्वारा अवशोषित होती है। ठीक है, तो यहाँ पे एक समीकरण एक हम लोग देख रहे हैं, क्या क्या है यहाँ पे देख लेते हैं। प्रकाश की तीव्रता यानी इंटेंसिटी को हम आई जीरो से प्रदर्शित करते हैं। पारगत प्रकाश की तीव्रता, अब पारगत प्रकाश मीन्स ट्रांसमिटेंस। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ जो कुछ रेडिएशन है वो अवशोषित हो जाएगा और कुछ रेडिएशन है जो वापस चला जाएगा, जो ट्रांसमिट हो जाएगा। ठीक है, तो यही चीज को यहाँ बता रहे हैं, इसको आईटी से व्यक्त करते हैं। अवशोषित प्रकाश की तीव्रता, यहाँ पे कुछ जो रेडिएशन है वो अवशोषित हो जाएगा, एब्जॉर्ब हो जाएगा, तो उसे हम आई ए बी एस मतलब एब्जॉर्प्शन है, तो इसे I I A B I A B S से जो है वो लिखते हैं। ठीक है, तो I A B S equal क्या हुआ, I zero minus I T, तो ये समीकरण हमारा फर्स्ट प्राप्त हुआ। तो grothus ड्रेपर लॉ आप लोगों को समझ आया फ्रेंड्स।
उसके बाद हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड स्टार्क आइंस्टीन का प्रकाश रासायनिक तुल्यता का नियम, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और अधिकतर एग्जाम में आते हैं फ्रेंड्स। इसको ध्यान से समझिएगा, बहुत ईजी है, एक बार आप लोग समझ गए तो नहीं भूलोगे, ठीक है। तो प्रकाश रासायनिक तुल्यता के नियम को सन 1912 में आइंस्टीन ने प्रतिपादित किया। इस नियम के अनुसार क्या होता है, ठीक है, तो ये जो प्रकाश रासायनिक तुल्यता का जो नियम है वो सन 1912 में, याद रखिएगा, 1912 में आइंस्टीन ने प्रतिपादित किया। आइंस्टीन नामक साइंटिस्ट तो आप लोग जानते ही हो, ठीक है, उन्होंने इसे प्रतिपादित किया था, उनके नाम पे ही इस, इस नियम का जो है वो नाम पड़ा है स्टार्क आइंस्टीन का प्रकाश रासायनिक तुल्यता का नियम, ठीक है। तो इसके लिए मैं एकदम बहुत इजी डेफिनेशन आप लोग के लिए लाई हूँ, तीन चार डेफिनेशन था बट मैं आप लोगों के लिए बहुत इजी डेफिनेशन लाई हूँ। प्रत्येक अणु या परमाणु जो प्रकाश के कारण रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है केवल एक क्वांटम विकिरण अवशोषित करता है, ठीक है। कोई भी अणु या परमाणु, प्रत्येक अणु या परमाणु जो कि प्रकाश के रासायनिक अभिक्रिया, जो प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया मैंने आप लोग कुछ समय पहले बताया था, अगर उसमें भाग ले रहा है तो वो केवल एक क्वांटम विकिरण अवशोषित करेगा। तो मैं आगे आप लोगों को समीकरण के माध्यम से समझा दूँगी कि ये कैसे होगा। बस आप लोग ये डेफिनेशन को जो है वो वर्ड टू वर्ड लिखना, क्योंकि ये जो आइंस्टीन नामक साइंटिस्ट उन्होंने यही डेफिनेशन प्रतिपादित किया था और हम डेफिनेशन में कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते, ठीक है। तो यही डेफिनेशन आगे काम आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कोई एक अणु द्वारा अवशोषित ऊर्जा, कोई एक मॉलिक्यूल है तो उसके द्वारा अवशोषित ऊर्जा को हम कैसे लिखेंगे। एनर्जी, ठीक है, एनर्जी ई इक्वल क्या एच न्यू, समीकरण दो, समीकरण एक हमें ग्रोथस से प्राप्त होता है, समीकरण दो ये हुआ, ठीक है, ई इक्वल एच न्यू, जहाँ पे एच क्या है, प्लांक स्थिरांक, स्थिरांक है, प्लांक स्थिरांक है, और न्यू अवशोषित विकिरणों की आवृत्ति है। आप लोगों ने ब्लैक बॉडी में प्लांक स्थिरांक जो पढ़ा होगा उसमें आप लोगों को ये समीकरण याद होगा जहां तक, ठीक है, और एच न्यू एक क्वांटम है, ठीक है। तो ये हमें क्या हुआ, समीकरण दो प्राप्त हुआ। अब आगे हम लोग देख लेते हैं पदार्थ के एक ग्राम अणु द्वारा अवशोषित ऊर्जा, मतलब कोई पदार्थ है उसके एक ग्राम अणु द्वारा अवशोषित ऊर्जा, अगर उसका जो पदार्थ है जो एक ग्राम अणु द्वारा अवशोषित ऊर्जा अगर हम लोग निकालें तो क्या होगा, एच न्यू को एवोगेड्रो संख्या से गुणा करने से हमें प्राप्त हो जाएगी। तो एवोगेड्रो संख्या एन से हम व्यक्त करते हैं, तो आप लोगों को पहले से पता है, ठीक है। तो ई इक्वल क्या हुआ, एवोगेड्रो संख्या इंटू एच न्यू, मतलब जो समीकरण दो है उसमें हम लोग एवोगेड्रो संख्या को जो है वो मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो हमें क्या है, एक ग्राम अणु का जो अवशोषित ऊर्जा है वो निकल जाएगा। तो ई इक्वल क्या हुआ, एन एच न्यू प्रति मोल, समीकरण तीन प्राप्त हुआ। E equal N H C upon lambda प्रति मोल, समीकरण चार। अब ये क्यों हो रहा है मैं बता रही हूँ। Nu equal सी अपॉन लैम्डा, जहाँ लैम्डा तरंग दैर्ध्य सेंटीमीटर में है। एन जो कि आप लोगों को पता है एवोगेड्रो संख्या है। अब ये सी क्या है, प्रकाश का वेग है सी। लैम्डा क्या है, अवशोषित प्रकाश का तरंग दैर्ध्य है। और एच जो है वो प्लांक स्थिरांक है, जिसका मान six point six two four into ten ten power minus twenty seven होगा, ठीक है। ये फ्रेंड्स आप लोग समीकरण तीन और समीकरण चार को अच्छे से समझ गए, इसे याद रखिएगा क्योंकि आगे हम जो भी मान रखेंगे ये समीकरण चार में फिल करेंगे, ठीक है। यहाँ तरंग दैर्ध्य लैम्डा एंगस्ट्रॉम इकाई में है, इसलिए इसका मान centimetre lambda into ten power minus eight centimetre होगा, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को बताया था कि हम यहाँ समीकरण चार में इन मानों को जो है वो फिल करेंगे। तो समीकरण चार हमको क्या प्राप्त हुआ था, E equal N H C upon lambda प्रति मोल। तो इसमें हम जो भी मान है उसे जो है वो भरेंगे, ठीक है। तो एन इक्वल क्या है, six point zero two three into ten power twenty three. H equal क्या होगा, six point six two four into ten power minus twenty seven. C equal two point nine nine seven seven into ten power ten centimetre पर प्रति सेकंड रखने पर, ठीक है। तो हम जो समीकरण का, हम जो समीकरण चार है, ठीक है, ये जो समीकरण चार है उस पर ये जो सारे मान है उसे हम लोग रख देंगे, ठीक है। एन के जगह सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री ये सारा चीज को हम लोग रख देंगे और लास्ट में अर्ग्स मोल माइनस वन। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स, आप लोग सॉल्व करके देखना, इसका जो आंसर है वो equal one point one nine six into ten power sixteen lambda ergs ergs mole minus one आएगा। तो ये हमें क्या हुआ, समीकरण पाँच प्राप्त हुआ, ठीक है। क्योंकि एक calorie equal four point one eight four into ten power seven erg होता है, इसलिए उपयुक्त व्यंजक में अर्ग्स को किलो कैलोरी में चेंज करेंगे। तो ये जो हमें समीकरण पाँच में अर्ग मोल प्राप्त हुआ है उसको हम लोग किलो कैलोरी में चेंज करेंगे, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को बताया कि एक कैलोरी का मान जो है वो इतना होता है। तो four point one eight four into seven power seven power seven ten power seven erg equal one calorie हुआ, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, जो समीकरण पाँच है उसमें इसको इंटू कर देंगे, ठीक है। तो one point one one point one nine six into ten power sixteen upon lambda into one upon four point one eight four into ten power seven kilo प्रति मोल। तो क्या होगा, हम लोग को कैलोरी मोल में जो है वो किलो कैलोरी में जो है वो प्राप्त हो जाएगा। तो ये अर्ग को किलो कैलोरी में चेंज करने का वो है, ठीक है। तो जो समीकरण पाँच है जिस जो हमको हमें इस प्रकार से जो है वो दिखाई दे रहा है, वो जो है वो चेंज होकर के कौन सा रूप ले लेगा, one point one nine six into ten power sixteen upon lambda into four point one eight four into ten power seven into one thousand kilo calorie प्रति मोल। इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो लास्ट में हमको समीकरण छह के रूप में E equal two point eight five nine into ten power five upon lambda kilo calorie प्रति मोल जो है वो प्राप्त होगा। तो फ्रेंड्स आप लोग इसे सॉल्व कीजिएगा, ठीक है, इसे जो भी है उसको करके देखिएगा, आप लोगों को यही आंसर जो है वो प्राप्त होगा। अभी मैं हर एक एक चीज़ को सॉल्व करके नहीं बता सकती, बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है, इसलिए आपको डायरेक्ट बता रही हूँ, है ना।
एक मोल पदार्थ द्वारा अवशोषित ऊर्जा को एक आइंस्टीन कहते हैं, ठीक है। मतलब ये जो एक मोल पदार्थ द्वारा जितनी जितनी ऊर्जा जो है वो अवशोषित की गई है उसे एक आइंस्टीन कहते हैं, ठीक है। समीकरण छह हमें प्राप्त हुआ। तो ऊपर के समीकरणों से स्पष्ट है कि विकिरण का तरंग दैर्ध्य जितना ही कम होगा प्रति मोल अवशोषित ऊर्जा जो है वो उतनी अधिक होगी। तो यहाँ पे आप लोगों को समीकरण जो सेवन दिखाई दे रहा है व्युत्क्रमानुपाती वन अपॉन लैम्डा, तो स्पष्ट है कि प्रति ए, प्रति ग्राम अणु मतलब ये जो अवशोषित ऊर्जा है उसे हम ई से व्यक्त किए हैं, ठीक है। तो ये जो ऊर्जा होगी वो तरंग दैर्ध्य के जो है वो व्युत्क्रमानुपाती होगी, ठीक है। यदि स्टार्क आइंस्टीन का नियम सत्य है तो प्रत्येक मोल पदार्थ two point eight five nine into ten power five upon lambda kilo calorie ऊर्जा जो है वो अवशोषित करेगा, अर्थात एक किलो कैलोरी ऊर्जा से lambda upon two point two point eight five nine into ten power five mole पदार्थ का अपघटन होना चाहिए। तो ये जो आइंस्टीन का नियम सत्य है कि असत्य, ये सारा चीज यहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया है। तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारा स्टार्क आइंस्टीन प्रकाश रासायनिक तुल्यता का नियम। आई होप सो गाइस आप लोगों को समझ आया होगा। And thank you friends for watching my video.